देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे यूपी polytechnic Entrance Examination 2020 के स्टूडेंट्स के लिए mathematics most important question answer series के Part-10 के बारे में। इसके पहले हमने 9 पार्ट आपके लिए अपलोड कर दिया है, तो अगर आप उन सभी पार्ट्स को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप आसानी से सभी पार्ट्स को देख सकते हैं। ठीक है, फिलहाल इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन के बारे में बिल्कुल डीपली तरीके से जानेंगे, ट्रिक के द्वारा भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और साथ ही साथ आपको फॉर्मूला के द्वारा भी इसे बताएंगे कि आपको इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना चाहिए, और वीडियो के लास्ट में इस टाइप के क्वेश्चन भी देंगे जिसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, तो इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। फिजिक्स और केमिस्ट्री और भी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, फिजिक्स और केमिस्ट्री की जानकारी के लिए कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप हमारी वेबसाइट पर डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं। गूगल में आपको सीधे टाइप करना होगा Pandey ji Technical dot in, आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी जिस पर फिजिक्स और केमिस्ट्री के सभी क्वेश्चन आपको हमारे वेबसाइट पर भी मिल जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे दोस्त हम सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ ध्यान देते हैं। ये क्वेश्चन हमारा इस तरीके से है कि under root two into under root two into under root two into under root two into under root two. ठीक है, इसका मान क्या होगा? इसका एक और टाइप है कि अगर इस टाइप का दे देगा और dot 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 करके इन्फिनेटिव दे देगा। तो फिलहाल हम इन्फिनेटिव वाला अभी नहीं देख रहे हैं। सबसे पहले हम यही जान लेते हैं कि इस टाइप का क्वेश्चन अगर आएगा तो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, सबसे पहले ट्रिकी मेथड से हम सॉल्व करते हैं कि किस तरीके से हम ट्रिकी मेथड से सॉल्व करेंगे। बिल्कुल आसान तरीके से एकदम ध्यान को केंद्रित कर लीजिए और चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए। ये जो दो है उसको सबसे पहले हम गिन लेंगे कितना दो है, एक दो तीन चार पाँच। दो की संख्या कितनी है? पाँच, यानी कि हम लिख सकते हैं टू की पावर फाइव, बिल्कुल लिख सकते हैं। और टू की पावर फाइव की वैल्यू ज़रा बताइए तो दो गुणे दो यानी दो दूनी के चार, दूनी के आठ, दूनी के सोलह, दूनी के बत्तीस। दो की पावर पाँच का मतलब क्या होता है? बत्तीस। तो यहाँ पे मैं एकदम साफ से लिख देता हूँ, यहाँ पे बत्तीस हमारा निकल के आ गया टू की पावर फाइव की वैल्यू। ठीक है, अब जब इसकी वैल्यू निकालनी होगी तो आधार हम दो को ही मानेंगे। ठीक है, तो आधार हमने दो को मान लिया। ठीक है साहब, अब ये जो बत्तीस आया है उसमें एक कम कर दीजिए, इकतीस आएगा। बत्तीस में एक कम कर देंगे इकतीस आएगा और बटे में बत्तीस, तो हमारा आंसर आ गया दोस्त दो की पावर इकतीस बटा बत्तीस। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे दो एक बार और रहता तो ये हो जाता दो की पावर छः, ठीक है, और दो की पावर छः का मान जो आता उसमें एक कम करके ऊपर लिखते और जो आता उसका मान नीचे लिखते, तो ये हमारा आंसर निकल के आ जाता। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और भी समझा दूँ, ये मान लीजिए ये दो नहीं है, अब दो की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार, तो दो की पावर चार हो जाएगा, यानी कि दो की पावर चार कितना, दो दूनी के चार दूनी के आठ दूनी के सोलह, तो सोलह हमारा जो टू की पावर फोर है उसकी वैल्यू आई। अब इस पूरे की वैल्यू कितनी आएगी, तो दो चुकी है तो दो को हम आधार मानेंगे, ठीक है। मैंने कहा कि जो टू की पावर फोर की वैल्यू आएगी उसमें से एक कम कर देंगे तो वो हो जाएगा हमारा पंद्रह और बटे में हम सोलह कर देंगे। तो इस तरीके से इतनी की वैल्यू, ये चार जो दो आ रहा है अंडर रूट में, उसकी वैल्यू हो जाएगी दो की पावर पंद्रह बटा सोलह। ये है हमारा ट्रिकी मेथड। इस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अगर आपको फिर भी नहीं समझ आया तो एक बार इसे ज़रूर देख लीजिए और समझ आ गया तो 10 सेकंड के लिए स्किप कर दीजिए, आगे आप चीज़ों को समझिए। फिलहाल मैं उन स्टूडेंट को समझाना चाहता हूं जो अभी भी तक नहीं समझे हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए, अगर इन्फिनेटिव वाला केस नहीं होगा तो आपको इस तरीके से करना है। सबसे पहले जो भी यहाँ पर दिया गया है उसको गिन लेंगे कितना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच है ना, तो हम यहाँ पर लिखेंगे डायरेक्टली टू की पावर फाइव और टू की पावर फाइव बराबर होता है बत्तीस, दो को पाँच बार गुणा कीजिए बत्तीस आ जाएगा, ठीक है। अब चूंकि यहाँ पे दो है, अगर तीन रहता तो हम आधार तीन मानते, ठीक है। अगर यहाँ पे सभी की जगह पे दो है तो यानी कि आधार हम दो मानेंगे, तो हमने दो आधार मान लिया, ठीक है। ये जो भी आया है यहाँ पे बत्तीस आया है, उसमें एक कम कर दीजिए तो हो जाएगा कितना, इकतीस, और बटे में टोटल यानी कि बत्तीस आया तो बत्तीस लिखेंगे, तो दो की पावर इकतीस बटा बत्तीस। यहाँ पे देखिए साहब ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल मैच कर रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से आप ट्रिकी मेथड से इस क्वेश्चन को बहुत सिंपल तरीके से कर सकते हैं। फिलहाल अगर आपको ट्रिक भूल गया, अगर आप ट्रिक को बाय the way भूल गए तो आप कंसेप्ट के जरिए किस तरीके से समझ सकते हैं, आइए बात करते हैं। सबसे पहले इसके लिए फॉर्मूला आपको याद करना होगा, a a to the power two n minus one upon two की पावर एन, यानी कि फिर से एक बार और ध्यान दे दीजिए कि ए बेस में रहेगा, आधार में ए रहेगा, ए की पावर टू की power n minus one upon two की पावर एन, ठीक है। ये ये जो चीज़ है ये ए का पावर है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखिए ए किसको मानेंगे और एन किसको मानेंगे, एन उसको मानेंगे कि दो कितना बार आया है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच दो आया है तो एन की बराबर, एन की जगह पे क्या मानेंगे, पाँच, ठीक है। आधार क्या है, आधार दो है, सब मतलब सभी जगह दो ही है, यानी कि दो ही है तो दो को ए को हम दो मानेंगे, ठीक है। तो आधार को हम दो मानेंगे। तो अब क्या करेंगे, सिंपल सी वैल्यू रख दीजिए सभी, ए को हमने टू माना है यानी कि दो माना है तो हम यहाँ पे दो लिख देंगे, ठीक है। और फिर टू की पावर एन, एन का मान कितना है, एक दो तीन चार पाँच है ना भाई, तो यहाँ पे लिख देंगे टू की पावर फाइव माइनस के साथ वन फॉर्मूला में और अपॉन में टू की पावर फाइव। ज़रा इसे सॉल्व कीजिए तो साहब, टू की पावर फाइव यानी कि अभी अभी हमने निकाला था बत्तीस, तो दो की घात बत्तीस माइनस एक बटा बत्तीस, बत्तीस में से एक जाएगा इकतीस, तो दो की पावर कितना आ गया इकतीस बटा बत्तीस। और मैंने आपको ट्रिक के मेथड से भी सेम इतना ही बताया था कि दो की पावर इकतीस बटा बत्तीस आएगा। तो इस तरीके से आप दोनों कंसेप्ट को बेहद इजी लैंग्वेज में समझ सकते हैं कि हम किस तरीके से क्वेश्चन का आंसर इस टाइप का निकालेंगे। फिलहाल अब एक और चीज़ समझ लेते हैं कि अगर यहाँ पे डॉट डॉट करके इन्फिनेटिव आएगा, अब देखिए बीच में जो स्टूडेंट छोड़े होंगे ये चीज़ें आप उनको समझ में नहीं आएंगी। अब देखिए अगर इन्फिनेटिव वाला केस आ जाएगा तो भी आप तो भी वो स्टूडेंट उस तरीके से सॉल्व करेंगे, लेकिन उस तरीके से नहीं करना है। अगर डॉट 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 इन्फिनेटिव करके आता है तो जो भी यहाँ पे दिया गया है यानी कि दो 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 आया है ना, तो दो हमारा आंसर आ जाएगा। इसी की जगह पे अगर तीन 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 रहता सभी जगह तो तीन हमारा आंसर आ जाएगा। कब? जब इन्फिनेटिव वाला केस होगा। लेकिन जब इन्फिनेटिव वाला केस नहीं होगा तो हम उस तरीके से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इन दो का संख्या गिनेंगे, कौ बार है, एक दो तीन चार पाँच, तो टू की पावर फाइव लिखेंगे, इसका मान बत्तीस आ जाएगा। और चूंकि आधार हमारा दो है, सभी जगह दो ही है, तो दो आधार मानेंगे और इसमें एक कम करके और बटे में पूरा लिखेंगे, यानी कि दो की पावर इकतीस बटा बत्तीस हमारा आंसर आ जाएगा। अब बारी है कि मैं आपको एक क्वेश्चन दूं इसी टाइप का और उसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में करना है, ठीक है, कमेंट करना है सॉल्व करने के पश्चात। तो आपको मैं अपने तरफ से बनाया हुआ एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आपको इसका आंसर हमें कमेंट करना है। Under root three, under root three, under root three, under root three, ठीक है, ये पहला क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन का आंसर जो भी आए, ये चार बार ही है, तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि पहले क्वेश्चन का आंसर कितना आया, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन मैं इसी तरीके से आपको दे रहा हूं, दोनों अगर कंसेप्ट आप समझे होंगे तो बेहद आसान तरीके से बता पाएंगे। अंडर रूट चार, अंडर रूट चार, अंडर रूट चार और अंडर रूट चार डॉट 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 इन्फिनेटिव, इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। मैं वेट करूंगा कि किसका आंसर पहले आ रहा है, ठीक है। तो फटाफट इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। और अगर हमारे सभी पार्ट्स नहीं देखे हैं, ये Part-10 है तो इसके पहले नाइन पार्ट हमने अपलोड कर दिया है, तो अगर आप उन सभी नाइन पार्ट्स को नहीं देखे हैं तो आप हम डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आसानी से सभी पार्ट्स को देख सकते हैं। ज़्यादा अपडेटेड रहने के लिए फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ साथ क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करिए ज़रूर। गूगल में टाइप कीजिए Pandey ji Technical dot in, ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो बिल्कुल आप हमारे साथ ईमानदारी ज़रूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं आपके सामने एकदम बिल्कुल तगड़े तरीके से मेहनत कर रहा हूँ। रेगुलर आपको दो तीन वीडियो एंट्रेंस एग्जाम पर आ, मिल रही हैं, सो आपको भी ईमानदारी दिखानी चाहिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कर देनी चाहिए, क्योंकि जितने दोस्त हमारे जुड़ेंगे उतने पढ़ाने में मज़ा आएगा। इसलिए इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। ये वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताएगा कि क्या आपके लिए हेल्पफुल रही या नहीं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।